आइए अब हम निविड़ संकुलन को और अच्छी तरह से समझते हैं। आप भी मेरे साथ विभिन्न रंगों की बॉल लेकर इस संरचना को बना सकते हैं। तो सबसे पहले हम बनाते हैं एक विमीय संकुलन। इसके लिए मैं ये बॉल को एक लाइन में रखती जाती हूँ इस तरह से, और इस तरह से एक ही लाइन में विभिन्न बॉलों को रखने पर हमें एक विमीय संकुलित संरचना मिल जाती है। इसके बाद हम बनाते हैं द्विविमीय संकुलित संरचना। इसके लिए हमें दो संभावनाएं होंगी। एक तो ये, यदि मैं इस एक विमीय संकुलन में जो दूसरी लाइन बॉल की होगी इसके ठीक सामने दूसरी बॉल रखती चली जाऊं और इसी तरह से क्रमशः आगे करने पर देखिए हमें द्विविमीय संकुलन प्राप्त हो रही है, जो कि वर्ग निविड़ संकुलन है। दूसरी तरह यदि मैं पहले लाइन के जो दो गोलों हैं उनके मध्य में दूसरी लाइन के गोलों को रखते जाऊं इस तरह से, और इसी क्रम को आगे बढ़ाने पर हम देख, आप देखेंगे कि हमें षटकोणीय निविड़ संकुलन प्राप्त हो जाता है। अब ये दोनों द्विमीय संकुलन की सहायता से हम त्रिविमीय संकुलन बना सकते हैं। सबसे पहले हम इस वर्ग निविड़ संकुलन की सहायता से त्रिविमीय संकुलन बनाएंगे। अब द्विविमीय वर्गा, वर्ग निविड़ संकुलन के ऊपर यदि मैं नीचे वाले बॉल के ठीक ऊपर इस तरह से बॉल रखती चली जाऊं तो आप देखेंगे कि एक घनाकार आकृति का संकुलन हमें प्राप्त होता है, जिसे हम कहते हैं सरल घनीय निविड़ संकुलन, सिंपल क्यूबिक संरचना। दूसरी ओर यदि मैं इसके ऊपर ठीक ऊपर दूसरी बॉल को न रखकर इन बॉलों के बीच में जो अवनमन है, जो डिप्रेशंस हैं, उनके बीच-बीच में यदि मैं बॉल रखते चली जाऊं और इस तरह से हम संरचना को देखें तो यहाँ पर आप देखेंगे पहली संरचना यदि ए है तो दूसरी उससे अलग है, जिसे हम बी मान नाम देते हैं। जबकि पहले वाले में हम देख रहे हैं कि जो संरचना नीचे है वही फिर से दोबारा रिपीट हो रही है, यानी कि इस संरचना को हम ए ए ए ए प्रकार का नाम दे सकते हैं। अब इस प्रकार की जो संरचना है इसमें यदि मैं तीसरी लेयर रखूं तो ये बिल्कुल नीचे वाली लेयर के ऊपर होगी, यानी कि ए लेयर जो है वो फिर से रिपीट होगी और इस तरह से जो हमें संरचना मिलेगी वो ए बी ए बी प्रकार की होगी। और इस प्रकार का जो निविड संकुलन तैयार होगा उसे हम अंतःकेंद्रीय निविड संकुलन कहते हैं। यदि आप देखेंगे तो इसमें नीचे के चार गोले और ऊपर के चार गोलों के बीच में एक गोला आपको दिखाई देगा, जबकि जो सरल घनी निविड संकुलन में हम देखेंगे कि नीचे के चार गोलों के ठीक ऊपर चार गोले दिखाई दे रहे हैं। तो इस प्रकार से हम वर्ग निविड संकुलन, द्विविमीय वर्ग निविड संकुलन का उपयोग करके दो प्रकार से त्रिविमीय संकुलन बना सकते हैं। अब हम षटकोणी द्विविमीय निविड संकुलन का उपयोग करके त्रिविमीय संकुलन बनाते हैं। इसके लिए हमने द्विविमीय षटकोणीय जो परत ली है उसके अवनमनों पर जो डिप्रेशंस हैं उनके ऊपर दूसरी बॉल रखते जाते हैं। निश्चित रूप से आप देखेंगे कि जो नीचे वाली बॉल है, यदि हम उस लेयर को ए नाम दें तो ऊपर वाली को बी नाम देना होगा, क्योंकि बी वाली जो लेयर है वो नीचे वाली लेयर से अलग है। अब इसके बाद यहाँ पर हम देखें तो ऊपर से देखने पर हमें दो अलग-अलग प्रकार की संरचनाएं दिखाई देती हैं। कुछ संरचनाओं पर हम देखते हैं कि नीचे के एक बॉल के ऊपर तीन बॉल दिखाई दे रहे हैं और इस प्रकार जो संरचना बनती है उस स्थान को, उस बीच के स्थान को, रिक्त स्थान को हम चतुष्फलकीय रिक्ति कहते हैं। दूसरी ओर कुछ स्थानों पर हमें नीचे के तीन बॉल के ऊपर ठीक तीन बॉल दिखाई दे रहे हैं, जिनके बीच जो रिक्त स्थान होगा वो अष्टफलकीय होगा, जिसे हम अष्टफलकीय रिक्ति कहते हैं। अब तीसरी परत जब हम लगाने जाएंगे तो हमारे पास दो संभावनाएं होंगी। क्या हम चतुष्फलकीय रिक्ति को, चतुष्फलकीय रिक्ति का आच्छादन करें या फिर हम अष्टफलकीय रिक्ति का आच्छादन करें। यदि हम चतुष्फलकीय रिक्तियों का आच्छादन करते हैं तो हम पाएंगे कि जो तीसरी परत के गोले हैं वो पहली परत के ठीक ऊपर हैं, यानी कि ए वाली जो लेयर है वो फिर से रिपीट हो रही है और इस प्रकार की संरचना को हम ए बी ए बी संरचना कह सकते हैं। और इस प्रकार का जो संकुलन है वह हेक्सागोनल क्लोज पैकिंग यानी कि षटकोणी संकुलन एच सी पी कहलाता है। दूसरी ओर यदि हम इन अष्टफलकीय रिक्तियों का आच्छादन करते हैं तो हम पाएंगे कि जो तीसरी लेयर है वो ए पहली लेयर, बी दूसरी लेयर से तीसरी लेयर, दोनों लेयर से बिल्कुल अलग है।
अतः इस तीसरी लेयर को हम सी नाम देते हैं और इस प्रकार की जो संरचना हमें मिल रही है उसे हम A B C A B C प्रकार कहते हैं। और इस प्रकार की जो संरचना मिलती है वह हमें एफ सी सी या फिर सी सी पी जिसे हम कहते हैं में प्राप्त होती है। तो इस तरह से हम स्वयं एच सी पी और सी सी पी संरचना बनाकर इसकी आकृति को इस आसानी से समझ सकते हैं। इस तरह हम षटकोणीय निविड संकुलन एचसीपी तथा फलक केंद्रीय निविड संकुलन एफसीसी में अंतर कर सकते हैं। षटकोणीय निविड संकुलन चतुष्फलकीय रिक्तियों के आच्छादन द्वारा बनते हैं, जबकि फलक केंद्रीय निविड संकुलन अष्टफलकीय रिक्तियों के आच्छादन द्वारा बनते हैं। जहां षटकोणीय निविड संकुलन में ए बी ए बी परती व्यवस्था पाई जाती है, जबकि फलक केंद्रीय निविड संकुलन में A B C A B C परती व्यवस्था पाई जाती है। षटकोणीय निविड संकुलन में अवयवी कणों की संख्या छह होती है, जबकि फलक केंद्रीय निविड संकुलन में अवयवी कणों की संख्या चार होती है। षटकोणीय निविड संकुलन में उपसहसंयोजन संख्या बारह होती है। साथ ही यहाँ पर फलक केंद्रीय निविड संकुलन में भी उपसहसंयोजन संख्या बारह ही होती है। यदि संकुलन क्षमता देखी जाए तो षटकोणीय निविड संकुलन में भी संकुलन क्षमता चौहत्तर प्रतिशत सेवेंटी फोर परसेंट होती है। इसी तरह से फलक केंद्रीय निविड संकुलन में भी संकुलन क्षमता सेवेंटी फोर परसेंट होती है। यदि षटकोणीय निविड संकुलन एचसीपी के उदाहरण हम देखें तो इसमें जिंक धातु, magnesium, molybdenum, cadmium, solid helium तथा सॉलिड हाइड्रोजन में ये संकुलन देखने को मिलता है। यदि हम फलक केंद्रीय निविड संकुलन के उदाहरण देखें तो हमें बहुमूल्य धातुएं जैसे कि कॉपर, सिल्वर, आयरन, निकल तथा एल्यूमिनियम में यह देखने को मिलते हैं। इसी तरह से हीलियम के अलावा अन्य जो नोबल या उत्कृष्ट गैसें हैं वो भी ठोस अवस्था में फलक केंद्रीय निविड संकुलन प्रकार का संकुलन प्रदर्शित करती हैं। तो इस तरह से हम षटकोणीय निविड संकुलन तथा फलक केंद्रीय निविड संकुलन की तुलना कर सकते हैं।
त्रिविमीय निविड संकुलन करते समय हमने देखा कि इस प्रकार के संकुलन में चाहे वो एचसीपी संकुलन हो या फिर सीसीपी संकुलन हो, हमें दो प्रकार की रिक्तियां प्राप्त होती हैं, एक चतुष्फल की रिक्ति और दूसरी अष्टफल की रिक्ति। आइए जानते हैं एक यूनिट सेल में, एक इकाई कोशिका में ये रिक्तियां किस प्रकार से निर्धारित होती हैं या इनका स्थान किस प्रकार कहाँ पर होता है। सबसे पहले जानते हैं अष्टफल की रिक्तियों का स्थान। इसे हम सीसीपी या एफसीसी संरचना के द्वारा समझते हैं। जैसा कि आप जानते हैं कि यहाँ पर मेरे पास एक सीसीपी संरचना है और आप देख रहे हैं कि सीसीपी संरचना में जो कण होते हैं, परमाणु होते हैं, वो इन कोनों के अलावा प्रत्येक फलक के मध्य में भी उपस्थित होते हैं। यदि इस सीसीपी संरचना को हम आठ छोटे-छोटे भागों में बांट दें और इसके बाद प्रत्येक एक लघु घन, ये जो छोटा सा घनाकार संरचना हमें मिल रही है, यदि हम इस पर देखें तो आप देखेंगे कि इसमें प्रत्येक कोने, अल्टर कोने पर, है ना, एकांतर कोणों पर एक एक कण परमाणु मौजूद है और इन चारों को, कणों को आपस में यदि मिलाएं तो एक चतुष्फल की संरचना बनती है जो कि चतुष्फल की रिक्ति कहलाती है। और इस तरह से हम देखेंगे कि पूरी इकाई कोशिका में कुल आठ चतुष्फल की रिक्तियां होंगी। और जैसा कि हम जानते हैं एफसीसी जो संरचना होती है उसमें कणों की संख्या चार होती है और इसमें आप देख रहे हैं कि चतुष्फल की रिक्तियों की संख्या आठ है, यानी कि चतुष्फल की रिक्तियों की संख्या कणों की संख्या की दुगनी हुई। चलिए अब हम देखते हैं अष्टफल की रिक्तियों का स्थान। फिर से हम एफसीसी संरचना को देखते हैं। आप देख पा रहे हैं कि इनके मध्य का में एक भी कण मौजूद नहीं है और ये जो मध्य का स्थान है ये छह फलकों से घिरा हुआ है। यदि इन छह फलकों पर उपस्थित कणों को हम आपस में मिला दें तो बीच में एक अष्टफल की संरचना प्राप्त होगी जिसे हम अष्टफल की रिक्ति कहेंगे। इसके साथ ही आप देखें कि ये जो इकाई कोशिका है इसके प्रत्येक किनारे पर, किनारे के मध्य बिंदु पर एक रिक्त स्थान है और इस रिक्त स्थान के एक ऊपर कण है और एक नीचे। साथ ही साथ इसके पास के फलक में भी एक कण मौजूद है और इस फलक पर भी। यदि मैं इन ऊपर नीचे वाले कणों तथा फलक के दोनों कणों को साथ ही साथ सामने की इकाई कोशिका के दो कणों को लेते हुए यदि मैं इन सबको मिलाऊं तो आप देखेंगे कि इस किनारे पर भी हमें एक अष्टफलकी संरचना मिल जाएगी और इसे हम अष्टफलकी रिक्ति कहेंगे। लेकिन यहाँ पर अब देखिए कि ये जो किनारे की अष्टफलकी रिक्ति है वो चार निकटवर्ती इकाई कोशिकाओं से सहभाजित है, इसलिए इस इकाई कोशिका को इस अष्टफलकी किनारे पर उपस्थित जो अष्टफलकी रिक्ति है उसका केवल एक बटे चार हिस्सा मिलेगा। तो इस तरह से सभी किनारों की यदि हम अष्टफलकी रिक्तियां गिने तो कुल संख्या बारह होगी और बारह गुणा एक बटे चार यदि हम करें तो कुल रिक्तियों की संख्या तीन प्राप्त हुई। और आप पहले देख चुके हैं कि एक जो रिक्ति है वह केंद्र पर उपस्थित है। तो इस तरह से एक यूनिट सेल में कुल रिक्तियों की, कुल अष्टफलकी रिक्तियों की संख्या चार हुई। और आपने देखा कि जो सीसीपी संरचना है उसमें परमाणुओं की संख्या भी चार होती है, यानी कि अष्टफलकी रिक्तियों की संख्या परमाणुओं की संख्या के बराबर हुई। इस तरह हम कह सकते हैं कि आ, किसी भी प्रकार की जो इकाई कोशिका होती है, यदि उसमें कणों की संख्या n है तो चतुष्फलकों रिक्तियों की संख्या 2n तथा अष्टफलकी रिक्तियों की संख्या n होती है। यदि हम आयनिक क्रिस्टलों की बात करें तो ये धन आयन तथा ऋण आयनों से मिलकर बने होते हैं, जिसमें कि जो ऋण आयन जो वृहद आकार के होते हैं वो जालक संरचना का निर्माण करते हैं, जबकि धन आयन जो छोटे होते हैं वो इन अंतराकाशी रिक्तियों में भरते हैं। इस तरह से यदि हम देखें कि किसी भी यूनिट सेल में सभी चतुष्फलकी या अष्टफलकी रिक्तियां भरी हों, यह आवश्यक नहीं है। कितनी चतुष्फलकी अथवा अष्टफलकी रिक्तियां भरती हैं, इसके आधार पर ही उस यौगिक का अणुसूत्र या रासायनिक सूत्र निर्धारित होता है। यानी कि किसी भी यौगिक के अणुसूत्र और उसमें संपूरित रिक्तियों का गहरा संबंध होता है। इसे हम एक उदाहरण के द्वारा भी समझ सकते हैं। मान लीजिए हमारे पास दो आयन X और Y हैं, जिसमें कि X धनायन है और Y ऋणायन है। Y जो है वह सीसीपी संरचना का निर्माण करता है, जबकि जो X यानी कि धन आयन है वह सभी अष्टफलकी रिक्तियों में उपस्थित होता है।
अब यदि हमें इस यौगिक की अणुसूत्र का पता लगाना है तो हम जानते हैं कि जो सीसीपी संरचना होती है उसमें कणों की संख्या चार होती है, यानी कि जो Y यानी कि ऋण आयन है उनकी संख्या चार हुई। इसी तरह से चूंकि अष्टफल की रिक्तियों की संख्या कणों की संख्या के बराबर होती है, यानी कि अष्टफल की रिक्तियों की संख्या भी चार होगी, जिसमें कि धन आयन स्थान पा रहे हैं। तो इस तरह से धन आयनों की संख्या भी चार हुई, यानी कि यहाँ पर ऋण आयन और धन आयन दोनों का अनुपात एक अनुपात एक होगा। और इस तरह से हम यौगिक का सूत्र लिख सकते हैं एक्स वाई। इसी तरह से यदि मैं कहूँ कि इसी सीसीपी संरचना में जो धन आयन है वो सभी चतुष्फल की रिक्तियों पर उपस्थित हैं, तो हम देखेंगे कि सीसीपी संरचना में चूंकि कणों की संख्या चार होती है, इसलिए यहाँ पर जो Y यानी कि ऋण आयन होंगे उनकी संख्या चार होगी और चतुष्फल की रिक्तियों की संख्या कणों की संख्या की दुगनी होती है। इस तरह से कुल आठ चतुष्फल की रिक्तियां होंगी और यहाँ पर धन आयन इन सभी चतुष्फल की रिक्तियों में उपस्थित है, इसलिए धन आयन की संख्या आठ होगी। और इस तरह से यदि हम इनका अनुपात देखें तो अनुपात दो अनुपात एक होगा और इस तरह इसका सूत्र हम लिखेंगे एक्स टू वाई। इस तरह से यदि आपको चतुष्फल की या अष्टफल की रिक्तियों में उपस्थित आयनों की संख्या पता हो तो आप किसी भी यौगिक का अणुसूत्र बना सकते हैं। जैसा कि आपने जाना, आयनिक क्रिस्टलों में धन आयन जितने ऋण आयनों से घिरे होते हैं या ऋण आयन जितने धन आयनों से घिरे होते हैं, उसे हम धन आयनों या ऋण आयनों की कोऑर्डिनेशन नंबर या उपसहसंयोजन संख्या कहते हैं। कोऑर्डिनेशन नंबर को हम किस धनायनों और ऋण आयनों के आकार पर निर्भर करती है, जिसे हम धनायनों तथा ऋणायनों की त्रिज्याओं के अनुपात के द्वारा पता कर सकते हैं। यदि हम धन आयन की त्रिज्या को आरसी के द्वारा तथा ऋण आयन की त्रिज्या को आरए के द्वारा प्रदर्शित करें तो त्रिज्या अनुपात यानी कि रेडियस रेशो बराबर होगा धन आयन की त्रिज्या आरसी बटे ऋण आयन की त्रिज्या आरए के। इस तरह से यदि हम देखें कि त्रिज्या अनुपात शून्य दशमलव एक पाँच पाँच से शून्य दशमलव दो दो पाँच के बीच होता है तो कोऑर्डिनेशन नंबर तीन होती है और इस तरह से इनमें त्रिकोणीय वॉइड्स पाई जाती हैं।
इसी तरह से यदि त्रिज्या अनुपात शून्य दशमलव दो दो पाँच से शून्य दशमलव चार एक चार के बीच हो तो कोऑर्डिनेशन नंबर चार होती है तथा इस प्रकार के जो क्रिस्टल होंगे उनमें चतुष्फलकीय रिक्तियां पाई जाती हैं। इसी तरह से यदि त्रिज्या अनुपात का मान शून्य दशमलव चार एक चार से लेकर शून्य दशमलव सात तीन दो के बीच हो तो इनकी कोऑर्डिनेशन नंबर छः होती है और इनमें अष्टफलकीय रिक्तियां पाई जाती हैं। इसी तरह से यदि त्रिज्या अनुपात का मान शून्य दशमलव सात तीन दो से एक के बीच होता है तो कोऑर्डिनेशन नंबर आठ होती है और इसमें जो वॉइड्स होती हैं वो क्यूबॉइड या घनीय रिक्तियां पाई जाती हैं। इस तरह से हम देखें कि जो त्रिज्या अनुपात का अधिकतम मान है वो एक हो सकता है, उससे अधिक नहीं। और जब त्रिज्या अनुपात का मान एक होता है उस समय आप समझ सकते हैं कि धन आयनों और ऋण आयनों की साइज बराबर होती है। यहाँ पर आप देखें त्रिज्या अनुपात का मान जितना ज़्यादा कम होगा वहाँ पर धन आयनों और ऋण आयनों की जो त्रिज्या का अनुपात होता है वो उतना ज़्यादा होता है। और यहाँ पर हम देखेंगे कि ऐसे स्थिति में जो ऋण आयन होगा उतना बड़ा होगा जबकि धन आयन काफ़ी छोटा होता है। इस प्रकार का यदि डाटा हमारे पास हो तो हम किसी भी क्रिस्टल जालक की कोऑर्डिनेशन नंबर पता कर सकते हैं और इसके आधार पर हम ये बता सकते हैं कि इस क्रिस्टल जालक में धनायन या ऋण आयन में से कौन क्रिस्टल लैटिस का निर्माण करेगा और कौन किस प्रकार की रिक्तियों में उपलब्ध होगा। तो इस आधार पर उदाहरण के लिए हम लेते हैं सोडियम क्लोराइड को। सोडियम क्लोराइड के जो रेड, रेडिस रेशियो है, त्रिज्या अनुपात का मान होता है शून्य दशमलव पाँच दो चार। तो आप समझ सकते हैं कि वहां पर इसकी कोऑर्डिनेशन नंबर कितनी होगी, छः। यानी कि सोडियम क्लोराइड का जो क्रिस्टल लैटिस होगा उसमें छह सोडियम धनायन छह क्लोराइड ऋण आयनों से घिरे हुए होते हैं। और चूंकि यहाँ पर आप देख रहे हैं कि जो त्रिज्या अनुपात है वो एक से कम है और इसलिए यहाँ पर जो ऋण आयन बड़ा होगा और ऋण आयन क्रिस्टल लैटिस का निर्माण करेगा, जबकि धन आयन उसकी उप, उसमें उपस्थित जो अष्टफलकीय रिक्तियां हैं उनमें पाए जाएंगे। तो इस तरह से हम देखें कि जो त्रिज्या अनुपात का मान जैसे जैसे बदलता जाता है कोऑर्डिनेशन नंबर भी बदलती जाती है और कोऑर्डिनेशन नंबर बदलने बदलते जाने से क्रिस्टल जालक की संरचना भी बदल जाती है। यानी कि किसी भी क्रिस्टल लैटिस की कोऑर्डिनेशन नंबर तथा उसकी संरचना त्रिज्या अनुपात पर निर्भर करती है।